उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में प्लेन क्रैश होने से ट्रेनी पायलट कोरनाक शरण की मौत हो गई। कोरनाक हरियाणा के पलवल के रहने वाले थे। सोमवार सुबह हुए इस दर्दनाक हादसे में पलवल ने अपना एक होनार बेटा खो दिया। आदर्श कॉलोनी निवासी 30 वर्षीय कोरनाक शरण इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी में पायलट का प्रशिक्षण ले रहे थे। सोमवार को सोलो उड़ान के दौरान एयरक्राफ्ट क्रैश हादसे में उनकी मौत हो गई। कोरनाक की 40 घंटे की उड़ान बाकी थी। प्रशिक्षु पायलट कोरनाक शरण ने सोमवार सुबह अकादमी से उड़ान भरी थी। उड़ान के दौरान एयरक्राफ्ट आजमगढ़ ज़िले के एक गाँव में क्रैश हो गया। क्रैश होने के कारण मौसम खराब होने और बिजली गिरना बताया जा रहा है। कोरनाक अमेठी के इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी के फोर सीटर टीबी ट्वेंटी एयरक्राफ्ट को उड़ा रहे थे। ट्रेनी पायलट कोरनाक शरण की मौत की खबर सुनते ही कॉलोनी और उनके पैतृक गाँव अल्लाहपुर में कोहराम मच गया। कोरनाक के परिवार का कहना है कि ट्रेनिंग पूरी होने पर उनकी शादी करने का प्लान कर रहे थे। माता पिता और तीन बहनों के लाडले कोनार्क ने बारहवीं पास कर थापर यूनिवर्सिटी से बीटेक किया था। बीटेक पास करने के बाद पायलट बनने की चाह में कोनार्क ने इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी में पायलट ट्रेनिंग के लिए करीब दो साल पहले दाखिला लिया था। कोनार्क के परिवार ने बताया कि उसकी 200 घंटे की उड़ान होनी थी। 160 घंटे उड़ान पूरी कर चुका था और 40 घंटे बकाया थे। वह सोलो उड़ान पर था और मौसम खराब होने के चलते एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया। कोनांग की तीनों बहनें प्रतिभा, सुजाता और मीनाक्षी की शादी हो चुकी है। मीनाक्षी एयर इंडिया में नौकरी करती है। पिता रामशरण एयर इंडिया से रिटायर हो चुके हैं। तीन बहनों का लाडला कोनार्क ने थापर यूनिवर्सिटी से बीटेक की थी। बीटेक पास करने के बाद कोनार्क ने इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी में पायलट ट्रेनिंग के लिए करीब दो साल पहले दाखिला लिया था। वह सोलो उड़ान पर थे और मौसम खराब होने के कारण एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया। मंगलवार को पायलट कोनांग का पार्थिव शरीर पलवल पहुँचा। अंतिम संस्कार के दौरान बड़ा ही गमगीन माहौल नज़र आया। कोनांग के साथ ट्रेनिंग लेने वाले उनके साथी और परिजन फूट फूट कर रो रहे थे। कोनांग के पड़ोसियों ने बताया कि कोनाक बहुत ही होनार थे और उनके माता पिता के साथ सभी को उन पर गर्व था। उन्होंने बताया कि अक्टूबर महीने में कोनांग का जन्मदिन था और इस घटना से एक दिन पहले ही उन्होंने अपनी मां से कहा था कि अब की बार जन्मदिन घर पर ही मनाएँगे। परिजनों ने बताया कि ट्रेनिंग पूरी होते ही कोनांग की भी शादी होनी थी। घर में काफ़ी रिश्ते आ रहे थे, कई जगह बात भी चल रही थी।
ये अब से कुछ देर पहले ये हेलीकॉप्टर क्रॉस क्रैश हुआ था यहाँ पर, जहाँ पर हम लोग खड़े हैं, और ये थाना सरायमीर क्षेत्र है जनपद आजमगढ़ का। ये जिसके बारे में पता चला है कि सोलो पायलट ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट था और ये फुर्सतगंज में जो एकेडमी है international Indira Gandhi international pilot academy है, उसका ये था। और वहाँ से इसने मऊ के लिए जो ट्रेनिंग पायलट था उसने मऊ के लिए अपनी उड़ान भरी थी और मऊ से इसे बैक होना था। बीच में ही इसका संपर्क टूट गया और ये यहाँ पर क्रैश हो गया। उसकी जो पायलट है उसकी बॉडी को भिजवा दिया गया है और बाकी कार्रवाई की जाए तो अकेडमी को सूचित हो गया और वहाँ से भी लोग यहाँ पर पहुँचेंगे।
हेलीकॉप्टर में और भी कुछ लोग थे या सिर्फ पायलट ही था?
देखिए, सोलो पायलट था, सो मतलब इसका मतलब सिंगल पायलट ट्रेनिंग एयरक्राफ्ट जो हवाई जहाज़ था और उसी में ट्रेनिंग पर्पज से ये होता है और उसी ये सिंगल जो ट्रेनिंग पायलट था वो इसके अंदर था, वो ही इसमें उसकी डेथ हो गई है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.